नमस्कार, मैं हूं Acharya Ashutosh. Jeevan Mantra में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करते हैं पाचन तंत्र को कैसे स्ट्रांग बनाया जाए, कैसे उसे क्रियाशील बनाया जाए। यह सबसे कॉमन सी समस्या है। और पाचन तंत्र को कहा गया है हमारे शरीर का इंजन है। यह डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन संस्थान, यह इंजन है। और जब किसी भी गाड़ी का इंजन यदि खराब हो जाए तो फिर क्या स्थिति होती है? वात पित्त कफ इम्बैलेंस हो जाता है, गैस एसिडिटी की समस्या होने लगती है, क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन होने लगता है, सिर में दर्द, हेडेक की स्थिति, बेचैनी, अनिद्रा, यह सारी समस्या, शरीर में फुर्ती का नहीं आना, एक लेजीनेस बने रहना, यह सारी समस्याओं का जड़ है आपका पेट, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम। और इसके लिए हम आज आपको एक सहज सी विधि, ऐसी पद्धति बतलाने जा रहा हूं जिसका अभ्यास रोज दिन आपको करना है 15 से 20 मिनट के लिए, और अगले ही दिन आप इसका रिजल्ट, इसका परिणाम देख सकते हैं। चमत्कारिक रूप से असर दिखाने वाला यह आसन है वज्रासन। भोजन के बाद रोज दिन आपको रात्रि में चित्त शांत करके आपको इसमें बैठना है और कुछ भी नहीं करना। After meal, after dinner, you have to sit in this pose. आपको इस आसन में बैठना है बस। आइए हम आपको इसकी विधि बतलाते हैं। बहुत ही सहज सी विधि है। दोनों पैर को फैला लें। आप इसका अभ्यास अपने बिस्तर पर भी बैठे-बैठे कर सकते हैं। दोनों पैर सामने की ओर रख लें। धीरे से अपने दाहिने पैर को आरामदायक स्थिति में मोड़ करके, फोल्ड करके ले जाएं पीछे की ओर। फिर धीरे से अपने बाएं पैर को, दोनों पैर के एड़ी दोनों तरफ से टिके हुए हों, दोनों पैर के अंगूठा आपस में मिल जाए, दोनों हथेली आरामदायक स्थिति में, दोनों घुटने पर रख लें, दोनों आंखें बंद। भोजन करने के पश्चात आपको 100 कदम टहल लें, फिर इस आसन में बैठ जाएं। इस आसन में बैठने के साथ ही आप देखेंगे कि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम आपका इंजन, आपका वात पित्त कफ, गैस एसिडिटी और कफ जनित बीमारी समस्याएं सब शांत होने लगती हैं। क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन, आपका पेट साफ होने लगता है। कोई जुलाब लेने की भी जरूरत नहीं है आपको इसके लिए, सिर्फ इस आसन का अभ्यास करना है। हाँ, एक दो छोटे छोटे टिप्स जरूर मैं बतला रहा हूं जिसको फॉलो करके आप और ज़्यादा इसे बेहतर बना सकते हैं। जैसे भोजन हल्का लें, सुपाच्य लें। भोजन करने के आधे घंटे पश्चात तक पानी न पिएं। उसके बाद पानी पीना है तो गुनगुना पानी, कोसे पानी का सेवन करें। प्रातःकालीन सो करके उठने के बाद आपको उषा पान करना है। उषा से पूर्व जो पान किया जाए, जो पिया जाए, उसे उषा पान कहते हैं। गुनगुने जल का सेवन करें, थोड़ा सा सैर कर लें, आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन संस्थान की समस्या, पेट की समस्या शत प्रतिशत दूर हो जाती है सिर्फ इसके अभ्यास से। बस ज़रूरत है आपको इसके अभ्यास को करने की, और कुछ नहीं है। सिर्फ सोचने से बात नहीं बनती है, आपको इसके लिए स्वतः प्रयास करना पड़ेगा, इस अभ्यास को करना पड़ेगा, अपने जीवन में उतारना पड़ेगा। आप आज से ही इसका अभ्यास शुरू करें और इसका लाभ लें। निश्चित रूप से आपको शत प्रतिशत इसका लाभ मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही। कल पुनः मुलाकात होती है कुछ नए मंत्रों के साथ, कुछ नए सूत्रों के साथ। Jeevan Mantra चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए, इस ज्ञान को बांटने के लिए इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।